हेलो स्टूडेंट्स, मैं अविनाश सर आज आप सभी को क्लास 2 का जनरल नॉलेज सब्जेक्ट स्टार्ट करने जा रहा हूं, जिसकी स्टार्टिंग में है फर्स्ट चैप्टर जो है वो blooming flowers है। Blooming flowers कहने का मतलब हुआ खिलते हुए फूल। जनरली आपके चैप्टर में जो 6 पिक्चर दिए हुए हैं अलग अलग फूल के, फ्लावर्स के, आपको वो खिलते हुए दिख रहे होंगे, है ना। इसीलिए इस चैप्टर्स का नामकरण blooming flowers कर दिया गया, जिसे हम हिंदी में खिलते हुए फूल, उगते हुए फूल भी बोल सकते हैं। तो जनरली जीके में तो हम सभी जानते हैं कि जनरली ये फिलअप करना पड़ता है, काम खत्म हो जाता है, लेकिन नहीं, आज हम इसे पढ़ेंगे भी और थोड़ी डिटेल्स भी इसके बारे में कुछ जानने की कोशिश करेंगे। तो क्लास 2 अब देर नहीं करते हैं और सीधा अब स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला पिक्चर है एक येलो कलर फ्लावर्स का, जिसका नेम है sunflower, जिसे हम हिंदी में सूर्यमुखी भी कहते हैं। And it is also called helianthus, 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 यानी sunflower का दूसरा नाम helianthus है, जो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट को पता नहीं होगा। और ये जिस भी प्रजाति का है, लगभग उस प्रजाति में इसके 70 स्पीसीज पाए जाते हैं, यानी 70 तरह के sunflower के आपको स्पीसीज देखने को मिल जाएंगे ऑल ओवर the world में, ठीक है। और इनका जो हाइट होता है वो कम से कम 1.8 मीटर तक जाता है, यानी इस फ्लावर की जो हाइट है, यानी इस प्लांट की जो हाइट है वो 1.8 मीटर तक की हो सकती है। और जहाँ तक बात रही लिप्स ऑफ sunflower की, तो ये 7.5 सेंटीमीटर से लेकर 30 सेंटीमीटर लॉन्ग हो सकते हैं, यानी इंच में इसे बताया जाए तो इसके जो लिप्स हैं sunflower के वो 3 इंच से लेकर के 12 इंच तक हो सकते हैं, यानी 3 इंच टू 12 इंच इनका रेंज है लिप्स का। और जो आप अट्रैक्टिव जो ये डार्क कलर का देखते होगे sunflower के बीच में वो पोर्शन, जिसे अट्रैक्टिव हेड्स बोला जाता है sunflower का, यानी सर कहा जाता है जिसे sunflower का। The attractive heads size varies from 7.5 centimetre to 15 centimetre, okay. यानी इनके जो जहाँ पर जनरली उनका जो सीड्स होता है, वही हेड्स में इनका क्या होता है, सीड्स होता है। तो उनका जो डायमीटर होगा वो करीब 7.5 सेंटीमीटर से लेकर के 15 सेंटीमीटर तक होगा।
वाइल्ड स्पीसीज में, यानी जो जंगली प्रजाति होते हैं sunflower के उसमें। लेकिन वहीं जो जनरली गार्डनिंग करते हैं हम लोग जिस sunflower का, ठीक है, तो वहाँ आपको ये 30 सेंटीमीटर तक के डायमीटर में पाए जाएंगे। sunflower का हेड्स वही होता है जो आप डार्क कलर का देखोगे, ब्लैक कलर का जो आप कर सकते हो आपके समझ के लिए, तो उसे ही उसके हेड्स कहा जाता है। sunflower के हेड्स वही होते हैं, ठीक है। sunflower को लेके सबसे बड़ी बात जो ये है कि सनफ्लावर्स का नाम क्यों पड़ा, तो एक्चुअली इस फ्लावर का जो मूवमेंट है, आप जो sunflower के हेड्स के बारे में जो हमने पढ़ा, जो डार्क वाला पोर्शन होता है फ्लावर का, वो हेड्स आपको फेस करता है सन को। मॉर्निंग में जब सनराइज होता है तो ये जो sunflower का हेड है ये अपना फेस किधर कर लेगा, सन की तरफ। और पूरे इंटायर डे जैसे जैसे मूवमेंट होगा सन का, ये फ्लावर भी क्या करेगा, अपना मूवमेंट उसी डायरेक्शन में करता चला जाएगा till the evening, until the sunset. और ऐसा होता क्यों है, तो सबसे पहला चीज़ तो आप ये जान लो कि ये जो मूवमेंट होता है sunflower का टुवर्ड्स the सन, इसे हम फोटोट्रॉपिक मूवमेंट कहते हैं इस फ्लावर का। यानी इस मूवमेंट को जो हम क्या नाम देंगे, फोटोट्रॉपिक मूवमेंट नाम दिया गया है इसका। और ये मूवमेंट होता क्यों है फोटोट्रॉपिक मूवमेंट? फोटो मीन्स आप जानते हो लाइट होता है, ठीक है, तो लाइट के इफेक्ट, सन के लाइट के इफेक्ट के कारण ही इसमें मूवमेंट आता है, इसलिए इस मूवमेंट को हम, इसके मूवमेंट को हम फोटोट्रॉपिक मूवमेंट कहते हैं। और इसके पीछे कारण है, इसके स्टेम में एक हार्मोन पाया जाने वाला, एक ग्रोथ हार्मोन जो होता है इसके स्टेम के अंदर, जिसका नाम होता है ऑक्सिन। और ये जब स्टेम का टिप सनलाइट को रिसीव करता है तो इसमें जो ऑक्सिन की मात्रा जो है, यानी जो इसके ग्रोथ हार्मोन जिसको ऑक्सिन कहते हैं, उसके कंसंट्रेशन यानी कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। और इसी वजह से ये क्या करता है, कि अपना मूवमेंट सन के अकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर देता है। ठीक है, तो यही ऑक्सिन हार्मोन ही क्या है, इसका कारण है कि ज़्यादा सनलाइट रिसीव कर लेने के बाद स्टेम टिप के द्वारा ये कंसंट्रेशन जो होता है ऑक्सिन का वो बढ़ जाता है। ठीक है, और ये अपना मूवमेंट स्टार्ट कर देता है सन के साथ। ठीक है, और सनराइज से सनसेट तक ये तो भाई सन के साइड, सन की तरफ से जैसे जैसे सन का मूवमेंट होता है वैसे वैसे ये भी जाता है, लेकिन फिर वापस ये रात जब नाइट हो जाती है, ठीक है, तो ये धीरे धीरे अपने मूवमेंट को फिर वापस चेंज कर करके फिर इनिशियल पोजीशन पे आ जाती है, जहाँ पे मॉर्निंग में फिर ये स्टार्ट करना शुरू कर देता है, यानी जहाँ से ये मॉर्निंग में मूवमेंट करना स्टार्ट कर देता है। यस, यानी नाइट में आप लोग अभी तक आपने यही जानते हो कि sunflower जो है सन के साथ मूव करता है, लेकिन जब सन चला जाता है उसके बाद क्या होता है, तो जब सन जनरली जिसको हम सनसेट बोलते हैं, तो सनसेट के बाद वो फ्लावर वापस धीरे धीरे पूरे होल नाइट के दौरान वापस अपने उसी जगह पे आ जाती है और फिर अगले मॉर्निंग में फिर वो सन के साथ फिर वैसे ही मूवमेंट करना शुरू कर देती है। ओके, तो ये तो रही sunflower की बातें। अब आते हैं अगले फ्लावर की ओर जो है lotus. आप सभी को पता है कि ये जो है lotus क्या है, हमारा नेशनल फ्लावर है इंडिया का, साथ में वियतनाम का भी ये नेशनल फ्लावर है। और इसके बहुत सारे अदर नेम्स भी हैं जिसमें कुछ मैं आपको बता रहा हूँ। lotus को बीन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, इजिप्टियन बीन भी कहा जाता है, और निलुम्बो न्यूसीफेरा, निलुम्बो न्यूसीफेरा भी कहते हैं इसको, यानी साइंटिफिक नेम हो गया इसका। बाकी तो bean of India, Egyptian bean तो हम इसे एक कॉमन नेम के तरह तौर पे ले सकते हैं, लेकिन एक साइंटिफिक नेम भी दिया जाता है। तो ये साइंटिफिक नेम के तौर पे देखें तो इसका नेम है निलुम्बो न्यूसीफेरा। और आप सभी जानते हैं कि ये एक्वेटिक प्लांट है, और एक्वेटिक प्लांट क्या होता है, वैसे प्लांट जो वाटर में सर्वाइव करते हैं, यानी जो कहाँ पनपते हैं, वाटर्स के अंदर। ठीक है, और आपको ये जानकर अच्छा लगेगा कि lotus का जो रूट्स होता है वो lotus जहाँ भी हो, चाहे वो पॉन्ड में हो चाहे रिवर में भी हो, जहाँ भी आपको देखने को मिले, तो वो उनकी रूट्स जो होती है जनरली पॉन्ड्स में ही देखने को आपको ये मिलेगा। तो इनके रूट्स जो हैं वो पॉन्ड्स के जो सॉइल हैं उससे अटैच होते हैं।
और इसके लीव्स जो हैं वहीं उसी पॉन्ड्स के वाटर सरफेस पे फ्लोट करते हुए आपको दिखेंगे या स्टिल रहेंगे वहीं पे। यानी अगर वाटर में फ्लो होगा तो थोड़े बहुत आपको लीव्स इधर से उधर दिखाई देगी और यानी फ्लोट करते हुए, नहीं तो आपको वाटर में वहीं पे स्टिल आपको दिखेगी कि वहीं पे सरफेस के ऊपर पड़ा हुआ है इसका लीफ। और इनके जो लीव्स होते हैं वो 80 सेंटीमीटर यानी 31 इंचेस इनके लीव्स के साइज हो सकते हैं, 31 80 सेंटीमीटर। वहीं फ्लावर का जो साइज है वो 30 सेंटीमीटर तक जाती है, जिसे 12 इंचेस भी हम बोल सकते हैं। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट फ्लावर की तरफ, जिसका नाम है petunia. petunia एक ऐसा फ्लावर है जो ट्रम्पेट शेप का होता है। ट्रम्पेट मतलब आप बैंड बाजे वाले को तो देखते होंगे, तो बैंड बाजे वाले जो वॉकिंग करते हुए बजाते हुए जाते हैं, जिसमें हॉर्न टाइप दिखता है आपको। आप बाइक का हॉर्न देख लो, उसमें भी कहीं कहीं आपको दिख जाएगा, यानी एक सर्कल टाइप का आगे से निकला रहता है। तो ट्रम्पेट आप समझ रहे हो ना, जो बैंड बाजा होता है उसमें आगे 6, 7, 8 आदमी बजाते हुए आगे रहते हैं और पीछे बैंड रहता है पूरा, ठीक है। और इस तो बस वही चीज़ है, ये ट्रम्पेट शेप का होता है। आप देखे भी होंगे इसको, पिक्चर में दिख भी रहा होगा आपको ये चीज़। And there are 35 species of flowering plants, और इस प्लांट्स के 35 स्पीसीज पाए जाते हैं और ये नाइटशेड फैमिली से बिलोंग करता है। जब आप फूलों की प्रजाति के बारे में पढ़ेंगे तो हर फ्लावर्स अलग अलग फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो ये नाइटशेड फैमिली से बिलोंग करता है, जिसके बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं नाइटशेड फैमिली, ठीक है, या flowers belong to nightshade family, आपको पता चल जाएगा। और जनरली जो ये है ये नेटिव है साउथ अमेरिका का, यानी साउथ अमेरिका से ये फूल हमारे मतलब यानी इसका ज़्यादा ये फ्लावर आपको देखने को कहाँ मिलेगा, साउथ अमेरिका में। कलर जो है इसका प्योर वाइट दिखेगा या पर्पल कलर के भी आप इसको देख सकते हैं, या वाइट और पर्पल मिक्सिंग लगेगा। नेक्स्ट है हमारा cockscomb. नेम से ये रिप्रेजेंट होता है कॉक्स। कॉक्स मतलब आप जानते हो कॉक मतलब क्या होता है, मुर्गा। और जब आप कॉक देखे होगे, मुर्गे को देखते होगे, तो मुर्गे के सर के ऊपर एक रेड कलर का आप देखते होगे इस तरह का सर के ऊपर। तो इस फ्लावर की सबसे बड़ी खासियत यही है कि इसका जो फ्लावर है वो बिल्कुल वैसा ही दिखता है जैसे कॉक्स के ऊपर जो उसका cockscomb जिसको कहते हैं वो। और यही वजह है कि इस फ्लावर को नाम दिया गया है cockscomb, ठीक है।
इस फ्लावर का भी अलग नाम है, इसको हम celosia भी बोलते हैं, CELOSIA, वूल फ्लावर्स भी बोलते हैं, और वेलवेट फ्लावर्स। सर्दियों के मौसम में आपको अपने यहाँ दिखने को ये मिल जाएगा। आप जब छूते हो तो उसको मखमली टाइप का लगता है, इसी वजह से इसको क्या बोला गया है, वेलवेट फ्लावर्स। और जो कलर है इस प्लांट का, इस फ्लावर का, वो आपको दिख जाएगा कि ये pink to light violet colour में आपको ये दिखेगा जनरली। और अफ्रीका में लोग इसे यूज भी करते हैं। एक पैरासिटिक स्ट्रिगा प्लांट होता है, उसके कंट्रोल ग्रोथ के लिए, यानी उसको सही तरीके से सीमित उसका लंबाई हो, ठीक है, जहाँ उनको कोई क्रॉप प्रोडक्शन में उनसे फ़ायदा मिलता हो या किसी पार्टिकुलर पर्पस के लिए वो चाहते हो कि कोई प्लांट का ग्रोथ बना रहे उतना ही, तो वहाँ भी ये क्या करते हैं अफ्रीकन लोग, तो पैरासिटिक स्ट्रिगा प्लांट के कंट्रोल ग्रोथ के लिए इस प्लांट का यूज़ होता है, ठीक है। यानी इस फ्लावर को, इस फ्लावर के प्लांट को हम क्या करते हैं, पैरासिटिक स्ट्रिगा प्लांट के बीच में क्या करते हैं, इसको कल्टीवेट करते हैं, जो क्या करता है, पैरासिटिक स्ट्रिगा प्लांट के कंट्रोल ग्रोथ को बनाए रखता है, यानी ग्रोथ ऑफ कंट्रोल जो है इसका, यानी ग्रोथ पे का जो कंट्रोल है वो बनाए रखता है। और ये सोप्स बनाने में के भी यूज़ में आता है, यानी इससे हम साबुन भी तैयार करते हैं। और यही नहीं, आप चौंक जाओगे, मैं भी चौंक गया था कि इसके लीव्स एंड फ्लावर्स एडिबल होते हैं, यानी इसको हम खा सकते हैं, एडिबल। और इसी पर्पस से इसका जो कल्टीवेशन है अफ्रीका और साउथ ईस्ट एशिया में, इसको एडिबल पर्पस के लिए जनरली ग्रो किया जाता है। ओके, अब नेक्स्ट है हमारा Dahlia, नाम तो सुना ही होगा। तो इस Dahlia फ्लावर के लगभग 42 स्पीसीज पाए जाते हैं वर्ल्ड में। और सबसे बड़ी खासियत इस फ्लावर्स की कि इसके एक स्टेम में ओनली एक ही फ्लावर अटैच होता है। जब आप इसका पिक्चर देख रहे होगे तो देखोगे एक नीचे उसके स्टेम है और उस एक स्टेम से जैसे होता है ना कि एक स्टेम आया और तीन फ्लावर अलग अलग स्टेम में चले गए, यानी एक स्टेम थ्री स्टेम में कन्वर्ट हो गया और अलग अलग स्टेम पे एक अलग अलग फ्लावर आ गया। लेकिन नहीं, यहाँ पे हर स्टेम पे आपको एक अलग अलग फ्लावर दिखेगा, यानी only one stem only one flower.
वन स्टेम वन फ्लावर भी बोल सकते हैं इसको। ओके, और इसका जो साइज़ है फ्लावर का वो 5 सेंटीमीटर यानी 2 इंच से लेकर के डायमीटर में 30 सेंटीमीटर यानी 1 फीट तक जा सकता है। यानी रेंज भी काफ़ी वेरी कर रहा है, 5 सेंटीमीटर टू 30 सेंटीमीटर यानी 6 टाइम्स ज़्यादा तक जा सकता है मिनिमम से। और स्टेम का जो साइज है वो 30 सेंटीमीटर से लेकर के यानी 12 इंचेस से लेकर के 2.4 मीटर तक जा सकता है, यानी 6.8 फीट तक, जो कि और भी आश्चर्यचकित करने वाला है। 30 सेंटीमीटर 12 इंचेस से लेके आप सोच सकते हैं 6.8 फीट, तो काफ़ी ज़्यादा हो गया ना। और ये Dahlia जो है वो नेशनल फ्लावर है मैक्सिको का। ओके, अब बढ़ते हैं एक ऐसे फ्लावर से जिसे हम लोग बखूबी परिचित हैं, रोज़। तो इसे queen of flowers भी कहा जाता है, रोज़ को queen of flowers भी कहा जाता है। ऐसे petunia को भी queen of flowers कहते हैं। तो अलग अलग जगह कहीं यानी हर कंट्री में अपना अपना एक उसे बता दिया गया है कि queen of flowers. तो रोज़ तो queen of flowers भी है, petunia को भी कई लोग queen of flowers भी बोलते हैं। तो रोज़ को बताने को तो मुझे नहीं लगता कि ज़रूरत है। जनरली रोज़ प्लांट एक श्रब्स है। आप पढ़े होंगे प्लांट के 2 टाइप्स होते हैं, हर्ब्स एंड श्रब्स। तो श्रब्स में क्या होता है, कांटेदार आपको वो पौधा दिखेगा, कांटेदार रहते हैं वृक्ष, और उनकी हाइट हर्ब्स से यानी हर्ब्स प्लांट जो होते हैं उनसे थोड़ी सी ज़्यादा होती है। और इसके स्पीसीज के बारे में आप चौंक जाओगे सुन के कि रोज़ की लगभग 300 से ऊपर की स्पीसीज हैं, यानी 300 से ज़्यादा प्रजाति है रोज़ की। और अलग अलग कलर में आपने देखा भी होगा, अपने यहाँ भी वाइट, रेड, पिंक, येलो, जो मैंने खुद भी देखा हुआ है, उम्मीद है कि आप लोग भी देखे होंगे। और इस रोज़ प्लांट और से जो rose flower हमें मिलता है, इसके यूज़ बहुत जगह पे है। आप परफ्यूम में यूज़ करते हैं, आप गुलाब जल सुनते होंगे, यहाँ तक कि गुलाब जामुन में भी हम इसका यूज़ करते हैं। हाँ, रोज़ का शायद गुलाब जामुन ही यूज़ किया जाता है कि पता नहीं क्या यूज़ किया जाता है, लेकिन रोज़ कहीं ना कहीं गुलाब जामुन बनाने में भी काम आता है।
और Rose के बारे में ऑलरेडी आप लोग इतने फेमिलियर हो कि मुझे नहीं लगता कि अब इससे ज़्यादा बताने की ज़रूरत है फिलहाल आपकी क्लास के लिए। तो ये तो रही आज की क्लास की लेक्चर। अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे पॉपुलर इंडियन प्लांट्स, यानी भारत के कुछ पौधे के बारे में जो काफ़ी पॉपुलर हैं। ओके, उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अपने अगले क्लास में, तब तक के लिए bye, stay safe, stay at home.